हेलो दोस्तों गोड आप्टर नून कैसे आप लोग आज हम लोग जा रहे हैं मंदीर घुमने के लिए तब लोग दिखाते हैं मंदीर आप वीडियों बने रहना दिव्यान सुक कैसा लग रहा है छंडा में टोपी लगाया है कितना अच्छा टोपी है ना चलो दिखाते हैं डिख सकते हैं लोग का शीह मंदीर आप लोग का इसा लग रहा है यह इक है पंजाब दोलबधा का सीव मंदीर एक रस्ता है इधर गिया रस्ता हो और ईधर लोग रहते हैं गे ब्लोड़ आ पर्लो दिया ओड़न्न बाठक्रा है तो यह ब्रूड दुड़ में हैं हैं बाकि उदर जो दिखाई दे रहा है वो इसमें होता है प्रोग्राम होता है कभी-कभी तो बंडारा होता है आगे भी ऐसा ही है और इधा दिभी आंसु भी है चलो आप लोग देखाते उपर जो देख सकते आप लोग मुझे भी और इधर निचे तरफ से इसा लगते देखने इधर मिर्खे से जीज्या हुरा है देखिस देखिस कन्ही करते में एप लोग रजाए भी कि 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 यहाउ बटे मता देख है चालो जैंसिता कि बटारे थमलक पहुंच चुक है दर पर इंदर देख सकते हैं निचे मांसा देभी है निचे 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 देख सकते हैं वो निचे है वह मांसा भी है निछे बाकी धर उपर दिखाए देर आप लोग उपर ओसे वंदी रहे चलो दिखाते आप लोग को विडिया थे लेको ने कुछ ने करेगा चलो लेगे जाना इसको नहीं कुछ ने करेगा चुग देख कुछ ने कर रहे न चलो ये बहुत सारे कुटाग बच्चे तीन कुटाग बच्चे कुछ ने कर रहे हैं अ आ अ अ ग्यां कि देख सकते हैं हम लोग आए हैं मंदर स्युजी की मंदिर अ हमजब ढल पा मंदिर चिसुजी का तो अब दर्सन कर लिजिए और कुमेंट बोल देना जाए होलेना देशी जी कर लिंगे इदर इदर बजरंग बली का अए है दिव्यान सोटी का लगाने के लिए गया है दर्सन करने के लिए मूरत है और इधर राम सिता जी है लश्मन जी है बजरंग बली भी है उसका भी मूरत है इदर और इधर भी है देख सकते हैं इदर फोटो लगा हुआ संकर्णिका पार्वत्ती जी का अपलों देखाता हुँ इदर भी है इदर देखना अभी मिलेगा आपको कि रिष्णा जी का है मूरत इधर मूरत तिका लगा लिया मुर्ति है इदर दिवासु गया इदर टिका लगा ले तुमने टिका लगाने के लिए गया था और क्या के डूंड रहा पता नहीं इदर मैं आप लोगों देखा दता हूं अधर कृष्णा जी का मुर्ति है और देख सकते कितने अच्छी तरह से बनाया हुआ है मंदिर में मुर्ति और इदर है राम सित्ता का सायद नहीं कि राधा किर्ष्णा का है चीज यह मुरत है राधा किर्ष्णा जी का मुर्ति है यह वाला और आप लोगो दिखाता हूं अभी और इधर बहार निकल के दिव्यांसो फिर से बोल रहा है कि मुझे घंटी लगाना है घंटी बजाना है और अब हम लोग बाहर निकलेंगे यहां से यह गेट है लगा हूँआ सिसा का गेट है बहुत उची जगह में है दोस्तों हम लोग चलते हैं फिर दर्शन कर लिए है और अभी आप लोग दिखाएंगे आप लोग वीडियों बने रहे ना दोस्तों देख सकते दिव्यांस दोड़ रहा है कितना मज़े से मतलब पूरा खेल रहा है मज़े ले रहा है पूरा ड़ला नहीं से लिए दोड़ के जारा है कि दिल्ठ गहिन पेला रहता है दिव्यांस इसे ही खेलते रहता है रहता है खेलने के लिए आजाना दोस्तों देख सकते हम लोग घर पहुच चुके हैं तो हम लोग आज बनाएंगे अलो टिकी तो टिकी बनेगा बनेगा पंजाब में बहुत मुसूर है टिकी का तो ही आज हम लोग बनाएंगे टिकी आज अब लोग दिखाते हैं कि टिकी कैसा बनता है जो भी बनाते हैं टिकी दोस्तों देख सकते हैं कि हम लोग आलो को मेस कर रची तरह से मेस कर कि अभी इसमें डालेंगे और रोत इसको पहले चान लेते हैं आरा रोत को अच्छी तरह से चान के फिर इसको मिलाना पड़ेगा अभी जगने से चान लेते हैं लोग वीडियो वीडियो वैसा लग रहा है कोमेट कर बताना इसको अच्छी तरह से हम लोग हमें मैं इसको फिर समेस करूँगा। मिलाँगा पूरा अच्छी तरह से और मिला के फिर देखो मेल की गया और मैं इसको वाचे से बना रहा हूं इसको कुंद्ध कर देखान सो भी खालन के तमछाव से तमधन दिखा तो अधर मैं निम्बु डाल रहा था प्याज गज जो भी डाला कटा हुआ था मेरची धनिया पत्ता की उसमें डाल के फिर इसमे लगा दिया मैंने उपड़ अब डाल के उसके बाद अमने लगा दिला तमटर सॉस देखो मैं भी खा रहा हूं कि अच्छा लगा खाने में तो दोस्तों कि देख सकते हैं आँ लोग और मटर का सबजी हम लोग बना रहें सुगरे के लिए तो कहीं जाना पड़ेगा तो जल्दी से खाना पिना खा के कहीं भी निकाल जाओ इसा फैदा ही होता है सुगरेगा तो चलो फिर आज को वीडियो कहीं समाप्स करते हैं आप लोग अच्छा लग वीडियो तो कमे करेंगे बाइ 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 बाइ